हेलो फ्रेंग्स वैरी को रिप्लेस करने का सिरीज हमने चलाया हुआ है Instead of using वैरी we use different words which are more impactful इसी तरह की अलग-अलग सिरीज अलग-अलग topics पर related to English हम चलाते रहते हैं और यह हम लगातार करते रहेंगे आप केवल हमारा सपोर्ट कीजिये प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल if you haven't done yet और बेल आइकोन को क्रेस करना बिलकुल नहीं भूले जिससे आपको नए वीडियो के notification मिलते हैं चैनल पर हम English से related आपको कोई भी confusion है कोई भी question है आप comment box में डाल दीजे comment जो आप करेंगे according to that I will upload video on that comment और जो भी आपका issue होगा अभी हम पहला word ले रहे हैं very wide very wide को आप कह सकते हैं expensive expensive very wide बहुत बड़ा चोड़ा next word हमारा है very stupid very stupid इसको हम कह सकते हैं idiotic rather than saying very stupid the one word can be used idiotic next word हमारा very windy बहुत हवादार तो उसके लिए हम कह सकते हैं blustery next word है मारा very tasty very tasty delicious very tasty को हम क्या कहेंगे delicious कई लोग इसको delicious इस तरह से बोलते हैं pronunciation is delicious very willing next word हुआ very willing बहुत इच्छोपो किसी चीज के लिए उसको हम कहेंगे eager very wise बहुत समझदार बहुत ही ज्यादा ज्यानि phase very worried बहुत चिंतित बहुत चिंतित को हम कहेंगे distressed distressed very few निश्चित certain very talented very talented को हम कहेंगे gifted और लास्ट वर्ड हम इस वीडियो में ले रहे हैं very tall very tall को हम कहेंगे towering बहुत उचा बहुत लंबा यह जो ten words हमने यूज किये हैं इनको आप इस तरह से अब यूज कर सकते हैं very और जो वर्ड है दूसरा उसके बजाए आप एक नए वर्ड को यूज करें that will make more important इसके अलावा अब हम अपने चैनल पर और बहुत सारी चीज़े जोड़ने वाले हैं अबेकस, handwriting, Vedic Math और सारी skills जो अलग अलग सभी age group के बच्चों के लिए बहुत useful है उनको हम डालेंगे बस आप हमारे साथ बने रहिए हमें support करिए इस चैनल को share कीज़े subscribe कीजिए thank you very much for watching this video